हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस न्यू वीडियो में। तो गाइस, Free Fire में कुछ इवेंट आने वाली है 3rd Anniversary की और उसे कंप्लीट कैसे करना है मैं आपको आज के वीडियो में वही बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो तीन बंडल्स हैं, Skyboard और ये बैकपैक और ये चार कॉस्ट्यूम्स, ये तीनों आपको कैसे मिलेगा उस इवेंट के दौरान ही आपको ये मिलेगा और कैसे मिलेगा आज के वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। और साथ में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि जो टाइम कैप्सूल्स है उसमें तो दो कैप्सूल है, एक तो है नॉर्मल टाइम कैप्सूल और एक है अल्ट्रा टाइम कैप्सूल। तो फिर अल्ट्रा टाइम कैप्सूल ये कब से एक्सचेंज होना शुरू होगा, क्योंकि अभी यहाँ स्पिन करने पर ये नहीं मिल रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और बताता हूँ कि ये सारे इवेंट आप कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। सबसे पहले अगर टाइम कैप्सूल के विषय में मैं आपको बात करूँ तो मैं आपको बता देता हूँ कि सबसे पहले ये जो टाइम कैप्सूल है ये तो एक स्पिन हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मल टाइम कैप्सूल, यहाँ पे मैं अगर एक्सचेंज करूँगा तो एक्सचेंज हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको एक एक्सचेंज करके दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक्सचेंज कर दिया है, तो लगता है कुछ बढ़िया मिल गया है। ओ गाइस, मुझे साइकोमैनिक टॉप मिल गया है। तो मुझे कुछ दिन पहले इसका शू मिला था, अब टॉप मिल गया और सारी चीज़ें ऐसे एक एक करके मिल सकती है मुझे। तो ये तो एक्सचेंज हो गया, लेकिन अगर मैं अल्ट्रा टाइम कैप्सूल ये वाला अगर एक्सचेंज करूँ तो ये आप देख सकते हैं ये अभी लॉक है, ये अनलॉक नहीं हुआ है। तो अब ये अनलॉक कब होगा? ये अनलॉक होगा मैं आपको दिखाता हूँ, ये जब 3rd Anniversary पे पूरा पहुंच जाएगा यहाँ पर तब ये अनलॉक होगा। तो ये अभी तक कहाँ तक पहुँचा है वो भी देख लेते हैं। ये अभी तक पहुँचा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 2019 4 तक पहुंचा हुआ है। ये अभी थोड़ा सा बाकी है सेकेंड एनिवर्सरी तक पहुंचने में। सेकेंड के बाद थर्ड आएगा कुछ दिन, तो एक दो दिन और लग ही जाएंगे ये पूरा पहुंचने में, उसके बाद शायद ये ओपन हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं सबसे बड़े अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक Web Event है। इस Web Event पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आएगा ये इवेंट स्टार्ट होने में अभी एक दिन पाँच घंटा बाकी है। तो ये जो इवेंट आएगा इसी इवेंट में आपको वो कॉस्ट्यूम्स, बैकपैक और Skyboard मिल सकते हैं। तो चलिए ये इवेंट कैसा होने वाला है, ये दूसरे सर्वर्स में ऑन हो चुका है, मैं आपको पूरा इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। तो तो गाइस सबसे पहले हम ये इवेंट दूसरे सर्वर्स पे खोल लेते हैं। उसके बाद वहां पे आप देख सकते हैं ऐसा इवेंट आएगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। और इस पर क्लिक करने के बाद जैसे ही इवेंट ओपन होगा तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको शो होगा। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं कुछ बंडल्स है, चार कॉस्ट्यूम्स और चार बैकपैक और चार Skyboard. तो आपको यहाँ पे पांच दिख रहा होगा, लेकिन इंडियन सर्वर पे जब आएगा ये चार ही आएगा। तो आपको करना बस इतना है कि चारों में से, चारों कॉस्ट्यूम में से आपको जो कॉस्ट्यूम पसंद हो वो सिलेक्ट कर लीजिएगा, और उसके बाद चारों बैकपैक में से जो भी बैकपैक पसंद हो वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। और वो सिलेक्ट करने के बाद नीचे चारों जो Skyboard है उसमें से आपको जो भी Skyboard पसंद हो वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैंने भी यहाँ पे सारी चीज़ें सेलेक्ट कर ली है। तो ये सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं चूज का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। और और जैसे ही आप ये क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसा आइकॉन शो होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने जो आइटम्स सेलेक्ट किया था वो लेफ्ट में दिखाई दे रहा है, जो आपने Skyboard सेलेक्ट किया था, जो आपने बैकपैक सेलेक्ट किया था और जो आपने कॉस्ट्यूम बंडल सेलेक्ट किया था। तो उसके ही लेफ्ट में आप देख सकते हैं नौ टोकन्स आपको लगेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, अगर आप तीन टोकन्स कलेक्ट कर लेते तो आपको ये Skyboard मिल जाएगा और अगर छः टोकन कलेक्ट कर लेते हैं तो आपको बैकपैक और नाइन टोकन में आपको ये कॉस्ट्यूम का बंडल मिल जाएगा। अब अगर बात करें कि आपको ये टोकन्स कहाँ मिलेंगे तो आप यहाँ नीचे की ओर देख सकते हैं स्पिन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको स्पिन करना पड़ेगा और स्पिन करने के लिए यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं गेट स्पिन चांस लिखा हुआ है। तो यहाँ पे कुछ आपको मिशंस कंप्लीट करने पड़ेंगे, उसके बाद आपको टोकन्स क्लेम करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर से जो आप टोकन क्लेम करेंगे, जैसा कि मैंने यहाँ पे क्लेम कर लिया है, तो यहाँ पे आपको स्पिन करने का चांस मिलेगा। जैसा कि यहाँ पे मुझे अभी एक मिला है, तो मैं यहाँ पे अभी एक बार स्पिन करके आपको दिखाता हूँ। तो मुझे कौन सा टोकन मिलता है देखते हैं। तो मुझे यहाँ पे येलो टोकन मिला। तो मुझे यहाँ पे जैसे येलो टोकन मिला तो आप यहाँ पे देख सक, देख सकते हैं कि येलो टोकन पे वन लिख दिया और वो अनलॉक हो गया। और इधर लेफ्ट में देख सकते हैं मेरा पास यूनिक टोकन एक हो गया। जैसे ही तीन हो जाएगा तो मुझे ये सॉफ्ट बोर्ड मिल जाएगा। और यही नहीं, मुझे एक ही कलर का नहीं, मुझे ये जो अलग अलग कलर्स के जो हैं ये अलग अलग कलर्स के नौ टोकन सारे अनलॉक करने पड़ेंगे, तभी मुझे ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और अगर मुझे एक ही तरीके के दो टोकन मिल गया तो आप यहाँ नीचे की ओर देख सकते हैं गिव, तो मैं अपने फ्रेंड्स को गिफ्ट कर सकता हूँ एक ही तरीके का, अगर दो टोकन मुझे मिल गया तो, क्योंकि दो टोकन एक ही तरीके का मेरा कोई फ़ायदे का नहीं है। और यही नहीं, अगर मेरे फ्रेंड को भी एक ही तरीके का दो टोकन मिला जिसे जो कि मुझे नहीं मिला है, तो मैं उसे अस्क भी कर सकता हूँ यहाँ से। तो बस गाइस इस अपडेट में बस इतना ही था। मैं आपको फिर मिलूंगा किसी नए वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।